हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में शेफ सिद्धांत। आज हम बनाने जा रहे हैं मटर पनीर मेरे स्टाइल में। चलिए बनाते हैं। मटर पनीर बनाने के लिए 500 ग्राम पनीर लेंगे 100 ग्राम मटर लेंगे। हमें एक कढ़ाई लेनी है। कढ़ाई में चार से पाँच चम्मच मस्टर्ड ऑयल डालेंगे। तेल गर्म होने के बाद दो तेज़पत्ता डालेंगे, एक दालचीनी डालेंगे, एक जावित्री फूल डालेंगे। अब हम अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची का पेस्ट डालेंगे। तीन प्याज का पेस्ट डालेंगे। प्याज को अच्छे से भून लेना है। प्याज भूनने के बाद तीन टमाटर की प्यूरी डालेंगे। टमाटर को अच्छे से पका लेना है। टमाटर पकने के बाद अब हम इसमें मसाले डालेंगे। दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। मसालों को अच्छे से मिला लेना है। मसालों को दो से तीन मिनट तक पकाना है। और थोड़ा सा पानी डालना है और अच्छे से मिक्स कर लेना है।
मसाला पकने के बाद अब हम इसमें मटर डालेंगे और मिला लेंगे। सौ से डेढ़ सौ एम एल पानी डालेंगे और अच्छे से पकाना है ग्रेवी को अपनी। दो से चार मिनट तक पकने के बाद अब हम पनीर डालेंगे और मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद दो से तीन मिनट के लिए ढक्कन से ढक के पकाएँगे। दो से तीन मिनट पकने के बाद अब हम हरी धनिया डालेंगे और मिला लेंगे। अब हमारी मटर पनीर की रेसिपी हो गई है तैयार। मटर पनीर की रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। शेफ सिद्धांत।